नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel learn invest and earn में। मैं हूं आपका दोस्त अमित और आज के वीडियो में हम करेंगे डिस्कशन NIFTY और BANKNIFTY इस आने वाले हफ्ते में किस तरह का मोमेंटम दिखा सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं पहले BANKNIFTY के साथ। तो BANKNIFTY हम लोग अगर देखेंगे कि 15 मिनट चार्ट के ऊपर BANKNIFTY वीक लग रहा है। इनफैक्ट मैं कहूँगा कि जैसे कि मैं कंटिन्यूसली कहते आ रहा हूँ कि BANKNIFTY जो है ये एक वीक स्ट्रक्चर फॉर्म कर रहा है एज कंपेयर टू NIFTY. और ये जो आप देख रहे हैं सपोर्ट जो हम काफी दिन से फॉलो कर रहे हैं, ये सपोर्ट को multiple times BANKNIFTY test करते हुए नजर आ रहा है। कैसे क्या ट्रेडिंग हुई है देखिए आप अगर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखेंगे तो यहाँ पर क्लोज हुआ था थर्सडे के दिन, फ्राइडे को गैप डाउन ओपन हुआ, इसी को सपोर्ट लिया, ऊपर आके वापस से क्लोजिंग यहीं पर आई है। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि ये जो जोन है टाइम्स टेस्ट हो चुका है, ये देखिए ये मल्टीपल टाइम्स टेस्ट हो चुका है और अब ये हो गया है वीक। तो यहाँ पर हो सकता है कि BANKNIFTY में एक बड़ी गिरावट की तैयारी हो रही है, धीरे धीरे करके ये सपोर्ट अभी वीक होते जा रहा है और यहाँ पर आपको एक बड़ा ब्रेकडाउन आते दिख सकता है। इतना ही नहीं, अगर मैं BANKNIFTY को लंबे चार्ट्स पे देखूं, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं वीकली चार्ट्स पे BANKNIFTY को देखूं, तो आपको बड़ी इंटरेस्टिंग चीज दिखाना चाहूंगा कि BANKNIFTY एग्जैक्टली यहाँ पर जो इसका, यहाँ पर ये जो स्विंग है, यहाँ से BANKNIFTY ने बड़ी तेज गिरावट दिखाई थी जब कोविड आ गया। तो कोविड एक्चुअली इस एरिया में आया था, यहाँ पर अनाउंसमेंट हुआ था कोविड का, लेकिन देखिए यहाँ पर टॉप बन गया था और इस टॉप से BANKNIFTY ने धीरे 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 गिरना स्टार्ट कर दिया था। उसके बाद ये टॉप सेकेंड टाइम यहाँ पर आया है। तो थोड़ा मैं आपको एक बार हाईलाइट कर दूँ चीज़ों को। ये देखिए फर्स्ट टाइम BANKNIFTY का टॉप यहाँ पर बना था जो करीबन दिसंबर 2019 के आसपास था। उसके बाद यहाँ पर थकते हुए नजर आ रहा था। आप देखेंगे तीन चार कैंडल जो आप देखोगे यहाँ पर अच्छा खासा मोमेंटम ऊपर की तरफ बिल्ड नहीं हो पा रहा था और यहाँ पर फाइनली ब्रेकडाउन आ गया क्योंकि ये कोविड के चलते था। उसके बाद BANKNIFTY ने धीरे धीरे रिकवर किया, लेकिन देखिए यहाँ पर वापस से ये थकते हुए नजर आया और जब इसने वन वे में एक बार फोर से ब्रेक किया तो ये ऊपर चला गया, लेकिन देखिए ऊपर से सीधा नीचे आ गया है। मेन मोमेंटम जो है वो मेंटेन नहीं हो पाया है ऊपर के डायरेक्शन में। अगर यहाँ से इसको ऊपर निकलना था तो ये भले ही यहाँ से नीचे आने के बाद दो चार कैंडल कंसोलिडेट होता और फिर BANKNIFTY ऊपर चला जाता। तो BANKNIFTY कंटिन्यूअसली वीक होता जा रहा है और यहाँ पर ये काफी क्रूशियल लेवल है। तो वीकली चार्ट्स पर भी BANKNIFTY वीक लग रहा है और 15 मिनट्स के कहूँगा डेली चार्ट्स पर भी BANKNIFTY अभी आपको वीक होता नजर आ रहा है। इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या रहेंगे? इंपॉर्टेंट लेवल्स अगर आपको मंडे के ट्रेडिंग सेशन के लिए देखना है या मैं कहूँगा इन शॉर्ट इस वीक के लिए देखना है, इस एक्सपायरी के लिए देखना है, तो सबसे पहले मंडे के ट्रेडिंग सेशन के लिए अगर bank Nifty इस रेंज में ओपन होता है, वो रेंज रहेगी 32,500 से लेके 32,400, मतलब ये फ्लैट टू हाँ माइल्ड या मैं कहूँगा 50-100 पॉइंट ऊपर नीचे खुलता है अगर, तो यहाँ पर 32,500 से लेके 32,400 इस लेवल में अगर bank Nifty खुलता है तो डेफिनेटली, डेफिनेटली हम लोग वेट करेंगे 32,300 का ब्रेक होने के लिए। 32,300 ब्रेक होने का वेट करेंगे अगर इस रेंज में खुलता है, यहां पर हम लोग शॉर्ट करेंगे। मुझे लगता है इस आने वाले हफ्ते में bank Nifty एक नया रीसेंट लो बना सकता है। ये देखिए, ये कैंडल छोड़ दीजिए क्योंकि ये कैंडल में हार्डली मुझे लगता है कि कुछ मिनटों के लिए नीचे आया था, वहां से वो स्विंग हो गया। तो हो सकता है कि bank Nifty इस हफ्ते में आपको नए लोज टच होते नजर आ सकता है। 32,300 ब्रेक करेगा तो उसके बाद सबसे पहले जो bank Nifty का लेवल नजर आता है वो आता है 32,072। ये एक लेवल है जो आप नजर बना के चल सकते हैं। इसके बाद सबसे पहला लेवल यही है और इसके बाद फिर है 31,000, मैं आपको राउंड फिगर बताऊंगा, 31,800 और 31,500, ये दो लेवल्स रहेंगे जो 32,072 के बाद हमें नजर आता है। हालांकि 32,072 से लेकर 32,000 के बीच में एक बार वो होल्ड करने की कोशिश करेगा। जैसे कि मैं हरदम कहता हूँ राउंड नंबर है, साइकोलॉजिकल नंबर है, वहां पर एक बार वो अटेम्प्ट करेगा कि वो होल्ड करे, उसके बाद नहीं तो सीधा सीधा वो 31,800 और 31,500 तक जा सकता है। लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली वीकनेस बढ़ रही है। वीकनेस बढ़ने के पीछे बहुत सारे रीजन है। देखिए आप, आप लॉजिकली सोचिए चीजों को। कोविड बढ़ते चला जा रहा है, कंट्रोल नहीं हो रहा है, इतने ज्यादा केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं, कहीं ना कहीं इकोनॉमी पे इंपैक्ट आएगा। और सबसे पहले अगर इकोनॉमी में इंपैक्ट आता है तो सबसे पहला हिट जो बैठता है वो होता है बैंक्स को। तो बैंक्स देखिए आप सबसे ज्यादा जो ट्रबल में आने वाला है ना वो होगा फाइनेंशियल सेक्टर, वो होगा बैंकिंग सेक्टर। आप ये सोचिए कि जब कोविड से हम लोग बाहर निकलेंगे तो उसके बाद भी जो सबसे ज्यादा हिट बैठेगा वो होगा बैंकिंग सेक्टर को, क्योंकि यहाँ पर जो लोन्स के जो मॉनिटरिंग दिया हुआ है, इन लोगों काफी एनपीएज होंगे, बिजनेस काफी हिट हो गया है लोगों का, तो ये सबसे ज्यादा हिट होने वाला सेक्टर हो सकता है। ये लॉन्ग टर्म का है सोच मेरा, भगवान ना करे ऐसा हो, कोविड जल्दी से रिकवर हो जाए, कोरोना जितना बढ़ रहा है कंट्रोल में आ जाए, वैक्सीन फटाफट सबको मिलने लगे। लेकिन मैं सिर्फ एक एनालिसिस कर रहा हूं, इसके लिए आप रेडी रहिए, ऐसा ना हो कि एकदम फटाक से आ गया और आपको समझ में नहीं आया। तो देखिए बार बार ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है लेकिन ऊपर से फेलियर आ रहा है, तो ये एक सिग्नल है। मार्केट हरदम सिग्नल देता है आपको एडवांस में, सिग्नल है, सिग्नल को समझने की कोशिश कीजिए। ऊपर की तरफ प्ले नहीं करेंगे अभी, ऊपर की तरफ हम लोग तैंतीस हजार क्रॉस करने तक प्ले नहीं करेंगे। स्ट्रिक्टली मैं कह रहा हूं 33,000 क्रॉस होने तक आप ऊपर की तरफ प्ले मत कीजिए। फिलहाल हम लोग सिर्फ सिर्फ 32,300 के नीचे अगर जाता है शॉर्ट करेंगे और वहां पर शॉर्ट होगा तो टारगेट हमारे पहले 200 से 250 पॉइंट के होंगे, वो ब्रेक होने पर हम लोग लंबे टारगेट लेके चलेंगे। तो ये हो गया BANKNIFTY। अब फटाफट चलते हैं NIFTY की तरफ। NIFTY में अगर देखें तो जैसे मैं हरदम कह रहा हूं कि NIFTY as compare to BANKNIFTY थोड़ा स्ट्रांग है और NIFTY में आ, मुझे लगता है कि थोड़ा सा NIFTY को FIIs की तरफ से होल्ड किया जा रहा है, बट आ, मुझे लगता है कि बहुत जल्दी NIFTY में भी एक ब्रेकडाउन आने वाला है। सूनर the letter यहाँ पर एक अच्छा खासा ब्रेकडाउन आएगा और जो ब्रेकडाउन आएगा वो जोरदार होगा। यहाँ पर अगर आप NIFTY में देखेंगे वीकली चार्ट्स के ऊपर ऊपर की तरफ एक बहुत अच्छा पैटर्न बन रहा है। ये है देखिए ऊपर ये इस तरह का पैटर्न बन रहा है, ये फ्लैग एंड पोल बन चुका है वीकली चार्ट्स के ऊपर और यहाँ पर कंटिन्यूअसली ये ऊपर जाने के जब भी जाने की कोशिश करता है यहाँ पर इसमें फेलियर नजर आ रहा है। एक इंपॉर्टेंट चीज NIFTY में हमें ये भी नजर आती है कि BANKNIFTY देखिए, जैसे मैंने आपको दिखाया कि 2019 दिसंबर, दिसंबर 2019 में जब BANKNIFTY में गिरावट चालू हुई थी तो उस टाइम पर जो लेवल्स थे उसी लेवल्स के आसपास आज के डेट में BANKNIFTY ट्रेड कर रहा है। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ से ये स्विंग होके जब ये नीचे आना स्टार्ट हुआ है तो ये लेवल्स जो है वो करीब करीब 12,000 के आसपास हैं, बा-, बा-, 12,500 के आसपास हैं, करेक्ट। तो ये 12,500 के आसपास मतलब इस लेवल के आसपास BANKNIFTY ट्रेड कर रहा है। लेकिन यहाँ से अगर आप देखोगे तो NIFTY बहुत दूर है, NIFTY यहाँ से करीब करीब 2300 पॉइंट दूर है। तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि जो ब-, बड़े प्लेयर्स हैं, FIIs हैं, वो लोग NIFTY को कहीं ना कहीं तो भी उसके साथ, अ, होल्ड करने की कोशिश करवा रहे हैं, लेकिन सूनर और लेटर यहाँ पर एक ब्रेकडाउन आ सकता है। तो ये एक, अ, मैं कहूँगा कि नज़र बना के चलिए इस चीज़ पर। डेली चार्ट्स पे अगर आप देखेंगे तो कंटिन्यूसली एक ट्रेंड लाइन मैं बना रहा हूँ और ये ट्रेंड लाइन जो है ये अभी तक काफ़ी अच्छी तरह, अ, मैं कहूँगा कि NIFTY के लिए एज अ सपोर्ट करके एक्ट कर रही थी। देखिए मल्टीपल टाइम्स सपोर्ट करके एक्ट किया है, लेकिन जब ये ब्रेकडाउन आ गया तो अब यही सपोर्ट इसके लिए रेजिस्टेंस बन रहा है। तो ये एक चीज़ ऐसी है जो हमें, अ, याद रखनी चाहिए। और यहाँ पर जो कैंडल बनी है ये कैंडल एक चीज दर्शा रही है कि NIFTY ऊपर जाने के मूड में नहीं है। ये देखिए काफी बड़ी विक्स वाली एक दोजी बनी है और इसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट किया है NIFTY ने। तो यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन अगर आप देखें शॉर्ट टर्म पीरियड में तो इस तरह की एक ट्रेंड लाइन बनेगी। ये ट्रेंड लाइन, अ, इनिशियली, अ, मैं कहूँगा कि कुछ देर के लिए एज अ सपोर्ट बन सकती है, लेकिन NIFTY यहाँ पर, अ, अगर शॉर्ट टर्म पे देखा जाए तो, अ, वीक होते नजर आ रहा है। मैं आपको एग्जैक्ट लेवल दिखाता हूं कहां पर डेली चार्ट में अगर 15 मिनट्स के चार्ट पे हम लोग मूव करते हैं तो 15 मिनट्स के चार्ट में हमें NIFTY किस तरह से नजर आ रहा है। तो देखिए NIFTY compare to BANKNIFTY से मैं हरदम कह रहा हूं कि, अ, काफी स्ट्रांग है, BANKNIFTY की इतना वीक नहीं है वो, लेकिन मैं ये कहूंगा कि इतना भी स्ट्रांग नहीं है NIFTY कि वो अपने अकेले के दम पे उसको पुल कर ले। अभी किस तरह का ट्रेडिंग हुआ है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखिए आप, यहाँ पर, अ, BANKNIFTY, यहाँ पर NIFTY में क्लोजिंग हुई थी, एग्जैक्टली वहीं पर ओपनिंग हुआ है, नीचे आया और फिर फाइनली डेज के लो के पास आके ऑलमोस्ट बंद हुआ है। अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल क्या हो जाता है NIFTY के लिए? NIFTY के लिए अगर फोर्टीन थाउजेंड एट।
थर्टी एट, ये हमारा क्लोजिंग है। अगर इस रेंज से लेके 14,800 के बीच में, ऊपर मैं 850 कर देता हूं, तो अगर इस रेंज के बीच में निफ्टी खुलता है तो डेफिनेटली ये पहले इसके लिए एज ए सपोर्ट एक्ट करेगा। इसका ब्रेक होने के बाद हम लोग 14,700 देखेंगे, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। मुझे लगता है ये एक्सपायरी में आपको 14,500 निफ्टी आते हुए लग सकता है। मैं कंफर्म नहीं बता रहा हूं, ये जस्ट एन एनालिसिस है। ऊपर के साइड पर आप देखिए जितनी बार भी निफ्टी ऊपर पुल होता है हर बार वहां पर सेलिंग प्रेशर आता है, तो सेल ऑन राइज वाला मार्केट बन रहा है। ये 15,000 एक बहुत टफ रेजिस्टेंस होने वाला है निफ्टी के लिए। अब देखते हैं कि आगे किस तरह की चाल हो सकती है, लेकिन फिलहाल मैं लॉन्ग साइड पे ट्रेड करना प्रीफर नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि मल्टीपल टाइम जब इस लेवल के आसपास आएगा निफ्टी तो यहाँ पर सेलिंग होगा। और BankNifty टोटली वीक है, तो एक अगर आपका बड़ा भाई अगर वीक है तो डेफिनेटली छोटा भाई अकेले के दम पर उसको ऊपर नहीं उठा सकता। तो ये आपको चीज ध्यान देनी पड़ेगी। इस ये लेवल्स रहेंगे जो मैं टारगेट में रखूंगा, अपने नजर बना के चलूंगा इसके ऊपर। जैसे ही ये लेवल्स ब्रेक होंगे इस पर मैं एक शॉर्ट का ट्रेड जरूर लूंगा। तो 14,800 इज अ लेवल जो मेरे टारगेट में रहेगा। अगर ब्रेक होता है तो डेफिनेटली हम लोग अपने टेलीग्राम चैनल पे इस चीज को पोस्ट करेंगे। अगर आप टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दी है, वहां पर क्लिक करके आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। हम लोग बहुत कम ट्रेड करने में विश्वास रखते हैं, मल्टीपल ट्रेड्स नहीं करते हैं, लेकिन ट्रेड वही करना है जहां पर अच्छा खासा आपको कॉन्फिडेंस हो और एक decent profit risk to reward ratio में आपका बैठता हो। ओके फ्रेंड्स, तो ये था निफ्टी और BankNifty का एनालिसिस। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो डेफिनेटली लाइक बटन हिट कीजिए, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट, और टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ना भूलिए, क्योंकि जिससे कि आपको ड्यूरिंग द मार्केट आवर्स एक अच्छे खासे अपडेट्स मिलते रहेंगे, कौन से ट्रेड लेने हैं और कौन से आपको छोड़ देने हैं, including the levels. Okay friends, thanks for watching the video. Keep learning, keep investing and keep earning. जय हिंद।